कैसे हैं आप पतले बेजान रूखे बालों को घना और मगदार कैसे बनाया जाए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप उसका पूरा फाइदा उठा सकें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यह आज मैं जो आपको बताने वाली हूं यह मैंने घर पे ही ओल बनाया है क आकिट में मिलने वाले वाल की सबसे बड़ी प्रॉबलम यह है कि उसमें बहुत तेज मैल होती है जिसकी वजह से कई बार हमें सिर दर्द होना स्टार्ट हो जाता है तो अभी हम रस्पी शेयर कर लेते हैं इसके लिए आपको चाहिए होगा कोकोनट वाइल एक बॉटल पं इसकी 8-10 टैनिया ले लिजे और इतने ही आप नीम के पत्ते की टैनिया भी ले लिजे और 100 ग्राम आपको लेना है दाना मेथी यह जो फ्लार्ज हैं और कड़ी पत्ता और नीम के पत्ते सबको अच्छे से दोगे धूप में सुखा लिजे ताकि कोई भी इसमें मिटी वग आप उसको बिल्कुल सिम पर रखिए जैसे ही तेल हीटब होना स्टार्ट हो जाए तो उसमें सबसे पहले आपको दाना मिथी डालनी उसके बाद फ्लार्ज डालने है फिर उसके बाद करी पत्ता नीम पत्ता सबकुछ डालके उसको सिम पर ही उसको 10-15 मिनट तर आप उसको बाल आप इसको चान के किसी बॉटल में निकाल के प्रिजर्व कर सकते हैं यह कम से कम आपको शुरू में हफते में तीन बार अगर अछ्छे से मसाज करेंगे अपने बालो में और रात को लगा लिजे और सुबा अपने बाल दो लिजे आपको इतना फरक महसूस होगा आप के बाल घने चमकदार और लंबे हो जाएंगे आपको बहुत अच्छा लगए यह आई तो मैं चाहूंगी कि आप इसको यूज करके बताएं कि यह वला हेर आई आपको कैसा लगा और नेक्स वीडियो आप किस टॉपिक पे बारे में देखना चाहते है वो भी आप मुझे बत म tenants चाहते हैं उन्मा उने अेक फिर णापको कог ए ऐापको को करें कि यह संड़ सो हॉत हैं चाहते हैं तो मुझे झाम वुझे को आपको